बागिरत जी चोधरी, उत्तर प्रदेश के उपमुक्य मंत्री, केशो प्रसाद मौर्य, ब्रदेश पाथक, विधान परिशत के सदस्य और भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्ष, स्री भुपेंद्र चोधरी जी, प्रदेश सरकार के अंडे मंत्री गाण, जन प्रतिनीदी गाण, और विशाल संख्या में आये हुए, मेरे किसान भाईब हैं, काशी के मेरे परिवार जनो, चुनाव जीतने के बाद, आज हम पहली बार, बनारस आयल है, काशी के, जनता जनार्दन के, हमार पनाम, बाबा विश्वनात, और मा गंगा के आशिरवाद से, काशी वासियों के, असीम स्ने से, मुझे तीसरी बार, देश का, प्रधान सेवक बनने का, सवभाग्यम मिला है, काशी के लोगों ने मुझे लगातार, तीसरी बार, अपना प्रतिनिती चून कर, धन्य कर दिया है, अब तो, मा गंगा ने भी, जैसे मुझे गोद ले लिया है, मैं यही का हो गया हूँ, इतनी गर्मी के बावजोद, आप सभी यहां, बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए, और आपकी यह तपस्या देख करके, सूर्य देवता भी, थोड़ा ठंड़क बरसाने लग गया, मैं आपका अभारी हूँ, मैं आपका रणी हूँ, साथियों, भारत में, अठारवी लोगसभा के लिए हुआ यह चुनाव, भारत के लोग तंतर की विशालता को, भारत के लोग तंतर के सामर्थ को, भारत के लोग तंतर की व्यापकता को, भारत के लोग तंतर की जड़ों की गहराई को, दुनिया के सामने, पुरे सामर्थ के साथ, प्रस्तुत करता है, इस चुनाव में बेश के चौसट करोर से जादा लोगों ने मतदान किया है, पूरी दुनिया में इस से बड़ा चुनाव कहीं और नहीं होता है, जहां इतनी बड़ी संख्या में लोग वोटिंग में हिस्सा लेते हैं, अभी मैं जी सेवन की बैटरक में हिस्सा लेने के लिए इटली गया था, जी सेवन के सारे देशों के सारे मतदाताओं को मिला दे, तो भी भारत के वोटर्स की संख्या उनसे डेड़ गुना जादा है, यूरोप के तमाम देशों को जोड़ दे, यूरोपियन यूनियन के सारे मतदाताओं को जोड़ दे, तो भी भारत के वोटर्स की संख्या उनसे ड़ाई गुना जादा है, इस चुनाओं में 31 करोर से जादा महिलाओं ने हिस्सा लिया है, ये एक देश में महिलाओं वोटर्स की संख्या के हिसाब से पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है, ये संख्या अमेरिका की पूरी आबादी के आस्पास है, भारत के लोगतंत्र की यही खुपसूर्ती, यही ताकत पूरी दुनिया को आकर्शिद भी करती है, प्रभावित भी करती है, मैं बनारस के हर मतदाता का भी लोगतंत्र के इकुपसूर्त को सफल बनाने के लिए आभार व्यक्त करता हूँ, ये बनारस के लोगों के लिए भी गर्व की बात है, काशी के लोगों ने तो सिर्फ MP नहीं, बल्कि तीसरी बार PM भी चुना है, इसलिए आप लोगों को तो डेबल बधाई, साथियों, इस चुनाओं में देश के लोगों ने जो जनादेश दिया है, वो वाग कई अभुत्पुर्वा है, इस जनादेश ने एक नया इतिहास रचा है, दुनिया के लोगतांत्रिक देशों में ऐसा बहुत कम ही देखा गया है, कि कोई चुनी हुई सरकार लगातार तीसरी बार वापसी करे, लेकिन इस बार भारत की जन्ता ने ये भी करके दिखाया है, ऐसा भारत में साट साल पहले हुआ था, तब से भारत में किसी सरकार ने इस तरह हैट्रिक नहीं लगाई थी, आपने ये सवभाग्य हमें दिया, अपने सेवक मोधी को दिया, भारत जैसे देश में, जहां युवा आकांचा इतनी बड़ी है, जहां जन्ता के अथा सपने है, वहां लोग अगर किसी सरकार को, दस साल के काम के बार, फिर सेवा का आउसर देते हैं, तो ये बहुत बड़ी, बहुत बड़ी विक्विक्तरी है, बहुत बड़ा विज़ा है, और बहुत बड़ा विश्वास है, आपका ये विश्वास, मेरी बहुत बड़ी पूंजी है, आपका ये विश्वास, मुझे लगातार, आपकी सेवा के लिए, देश को नई उन्चाई पर पहुँचाने के लिए, मैं आपके, आपके सपनों को पुड़ा करने के लिए, आपके संकलपों को पुरा करने के लिए, मैं हर प्रयास करूंगा, साथियों, मैंने किसान, नवजवान, नारी शक्ती और गरीब इन्हें विश्चीद भारत का मजबूत स्तंब माना है अपने तीसरे कारकाल की शुरुवाद मैंने इनी के ससक्ति करन से की है सरकार बनते ही सबसे पहला फैसला किसान और गरीब परिवारों से जुड़ा फैसला लिया गया है देश भर में गरीब परिवारों के लिए तीन करोड नए घर बनाने हो या फिर पी एम किसान सम्मान निदी को आगे बढ़ाना हो ये फैसले करोडो करोडो लोगों की मदद करेंगे आज का ये कायरकम भी दिख्सीद भारत के इसी रास्ते को ससक्त करने वाला है आज इस खास कायरकम में काशी के साथ साथ काशी से ही देश के गाओं के लोग जुड़े है करोडो किसान हमारे साथ जुड़े हुए है और ये सारे हमारे किसान माताए भाई भेने आज इस कायरकम की शोभा बढ़ा रहे है मैं अपनी काशी से हिंदुस्तान के कोने कोने में गाओं गाओं में आज टेकनोलोजी से जुड़े हुए सभी किसान भाई बहनों का देश के नागरिकों का अभिवादन करता है थोड़ी देर पहले ही देश भर के करोरो किसानों के बैंक खाते में पी-एम किसान सम्मान निदी के बीस हजार करोर रुपिये पहुचे है आज तीन करोर बहनों को लखपती दीदी बनाने की तरब भी बहुत बड़ा कदम उठाया गया है क्रिशी सखी के रूप में बेहनों की नई भूमी का उन्हें सम्मान और आई के नए साधन दोनों सुनिश्चित करेंगे मैं अपने सभी किसान परिवारों को माता और बेहनों को बहुत बहुत सुपकामनाई देता है साथियों पी-एम किसान सम्मान निदी आज दुनिया की सबसे बड़ी डायरेक बेंडिफीट ट्रांसपर स्कीम बन चुका है अभी तक देश के करोडों किसान परिवारों के बेंग खाते में सवा तीन लाग करोड रुपिये जमा हो चुके यहां वारानसी जिले के किसानों के खाते में भी साथ सो करोड रुपिये जमा हुए है मुझे खुसी है कि पी-एम किसान सम्मान निदी में सही लाभारती तक लाभ पहुंटाने के लिए टेकनोलोजी का बहतर इस्तमाल हुआ है कुछ महिने पहले ही विख्षिद भारत संकल्प यात्रा के दोरान भी एक करोड से अधिक किसान इस योजना से जुड़े है सरकार ने पी-एम किसान सम्मान निदी का लाभ पाने के लिए कई नियमों को भी सरल किया है जब सही नियत होती है सेवा की भामना होती है तो ऐसे ही तेजी से किसान हित के जन हित के काम होता है भाई और भेनों 21 सदी के भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थीक ताकत बनाने में पूरी करशी व्यवस्ता की बड़ी भूमी का हमें बैस्वीक रुप से सोचना होगा ग्लोबल मार्केट को धान में रखना होगा हमें दलहन और तिलहन में आत्मन निर्भर बनना है और करशी निर्यात में अगर नहीं बनना है अब देखिए बनारस का लंगड़ा आम जौनपूर की मुली गाजीपूर की बिन्नी ऐसे अनेत उत्वार आज विदेशी मार्केट में पहुँच रहे हैं बन डिस्ट्रीक बन प्रोड़क्ट और जीला स्तर पर एक्सपॉर्ट हब बनने से एक्सपॉर्ट बढ़ रहा है और उत्पादन भी एक्सपॉर्ट क्वालिटी का होने लगा है अब हमें पैकेज फुड के ग्लोबल मार्केट में देश को नई उचाई पर ले जा रहा है और मेरा तो सपना है कि दुनिया की हर डाइनिंग टेबल पर भारत का कोई न कोई खाज्यान न या फुड प्रोड़क्ट होना ही चाहिए इसलिए हमें खेती में भी जीरो इफेक्ट जीरो डिफेक्ट वाले मंत्र को बढ़ावा देना है मोटे अनाज स्री अन्न का उत्पादन हो आउशदिय गुण वाली फसल हो या फिर प्राकृति खेती की तरफ बढ़ना हो पी-एम किसान सम्रद्जी केंद्रों के माध्यम से किसानों के लिए एक बड़ा सपोर्ट सिस्टिम विक्षित किया जा रहा है बाई और बेहनों यहां इतनी बड़ी संख्या में हमारी माताए बेहने उपस्तित है माताओ बेहनों के बिना खेती की कलपना भी असंभव है इसलिए अब खेती को नई दिशा देने में भी माताओ बेहनों की भुमिका का विस्तार किया जा रहा है नमो ड्रोन दीदी की तरह ही कृशी सखी कारकम ऐसा ही एक प्रयास है हमने आशा कारकरता के रूप में बेहनों का काम देखा है हमने बैंक सख्यों के रूप में डिजीटल इंडिया बनाने में बेहनों की भुमिका देखी है अब हम कृशी सखी के रूप में खेती को नई ताकत मिलते हुए देखेंगे आज तीस हजार से अधिक सहायता समूओं को कृशी सखी के रूप में प्रमाण पत्र दिये गए है अभी बारा राज्यों में ये योजना शुरू हुई है आने वाले समय में पुरे देश में हजारों समूओं को इस से जोड़ा जाएगा ये अभियान तीन करोल लगपती दीजिया बनाने में भी मदद करेगा भाई और बेहनों पिछले दस वर्सों में काशी के किसानों के लिए केंदर सरकार ने और राज्य सरकार ने पिछले साथ साल से राज्य सरकार को मोका मिला है पूरे समर्पन भाव से काम किया है काशी में बनास देरी संकुल की स्थापना हो किसानों के लिए बना पैरिसेबल कार्गो सेंटर हो बिबिन्न करशी शिक्षा एमम अनुसंदान केंदर हो या इंटिग्रेटेड पैक हाउस हो आज इन सब पे कारण काशी और पुर्वाइंचल के किसान बहुत मजबूत हुए है उनकी कमाई बड़ी है बनास देरी ने तो बनारस और आसपास के किसानों और पशूपालकों का भाग्य बदलने का काम किया है आजे डेरी हर रोज करीब तीन लाख लीटर दू जमा कर रही अकले बनारस के ही चौदा हजार से जादा पशूपालक यह हमारे परिवार इस डेरी के रजिस्टर हो चुके है अब बनास डेरी अगले एक डेट साल में कासी के ही सोला हजार और पशूपालकों को अपने साथ जोड़ने जा रही है बनास डेरी आने के बाद बनारस के अनेकों दूद उत्पादकों की कमाई में पाँच लाख रुपे तक की वृद्धी हुई है हर साल किसानों को बोनस भी दिया जा रहा है पिछले साल भी सो करोर रुपे से जादा का बोनस पशूपालकों के बैंक खाते में बेजा गया था बनाजदेरी अच्छी नसल की गीर और साहिवाल गायों को भी किसानों को दे रही है इससे भी उनकी आमद में बड़ी है साथ्यों मनारस में मचली पालकों के आए बढ़ाने के लिए भी हमारी सरकान लगातार काम कर रही है पी एम मच्च संपदा योजना से सैकडो किसानों को लाब हो रहा है उन्हें अब किसान क्रडिट कार्ड की भी सुविदा मिल रही है यहाँ पांस में चंदोली में करीब सत्तर करोड की लागत से आधुनिक फिश मार्केट का निर्मार भी किया जा रहा है इससे भी बनारस के मच्चली पालन से जुड़े किसानों को मदद मिलेगी साथियों मुझे खुशी है कि पी एम सुर्यगर मुप्त बिजली योजना को भी बनारस में जबर्दस सफलता मिल रही है यहाँ के करीब करीब 40,000 लोग इस योजना के तहत रजिस्टर हुए है बनारस के 21 सो से जादा गरों में सोलर पैनल लग चुका है अभी 3,000 से जादा गरों में सोलर पैनल लगाने का काम चल रहा है जो गर पी एम सुर्यगर मुप्त बिजली योजना से जुड़े है उनमें से जाद असर को डबल फाइदा हुआ है उनका बिजली बिल तो जीरो हो ही गया है